हेलो स्टूडेंट्स, बेटा आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपको कोई भिन्न रैशनल नंबर दे दिया जाता है तो आपसे पूछा जाए कि इस रैशनल नंबर भिन्न का दशमलव प्रसार सांत यानी कि टर्मिनेटिंग है या असांत नॉन टर्मिनेटिंग है, तो आप क्या जवाब दोगे। कुछ बच्चे क्या करेंगे, उसको भाग देना स्टार्ट कर देंगे और अगर पूरा पूरा कट जाएगा तो कहेंगे कि सांत है, और अगर पूरी तरह से भाग नहीं हो पाता है तो कहेंगे असांत है। अगर आप भाग देना स्टार्ट कर दोगे और भाग देकर इसको चेक करोगे कि वो सांत है या असांत है तो आपका कितना टाइम लग जाएगा, ठीक है। और ये भी साथ साथ बताते चलूँ कि एग्ज़ाम में एक या दो नंबर का सवाल ज़रूर आता है, तो ऐसे में हम कौन सी ट्रिक यूज़ करें कि आसानी से सांत और असांत निकाल पाएँ। तो चलिए हम ट्रिक का इस्तेमाल करके सांत और असांत निकालते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेटा ये मैंने आपके सामने एक क्वेश्चन लिया है, ये दिख रहा है आपको seventy seven upon two one zero. तो इसमें हम क्या करते हैं, ऊपर हमारा ये न्यूमरेटर होता है यानी कि अंश, और नीचे होता है आपका डिनोमिनेटर यानी कि हर, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा हर होता है उसको हमें टू की पावर एम और फाइव की पावर एन में उसको हम तोड़ते हैं। तो कैसे तोड़ते हैं, तो ये लिखा है टू वन ज़ीरो, जो नीचे नंबर लिखा है उसके हमने क्या कर दिए, फैक्टर कर दिए, ठीक है। उसके फैक्टर करें हमने, कैसे किए, टू वन ज़ीरो। अब यहाँ देखा दो ढाई बीस होता है, एक इधर आ गया दो पंजे दस, तीन के पाड़े में तीन तिया नौ, एक इधर आ गया तीन पंजे पंद्रह। और अब यहाँ देखिए पाँच सत्ते पैंतीस और सात एकम सात, ठीक है। तो हमारे क्या फैक्टर बन गए, दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात, ठीक है। ये मैंने यहाँ लिख दिया दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात, लेकिन मैंने आपसे कहा कि मेरा जो डिनोमिनेटर में सिर्फ क्या आना चाहिए, टू की पावर एम यानी कि टू की पावर कोई कोई भी नंबर हो, और फाइव, टू और फाइव में आना चाहिए, ठीक है। पावर से मुझे कोई मतलब नहीं है, लेकिन मेरा नीचे बेस जो होना चाहिए वो टू और फाइव में होना चाहिए। लेकिन मुझे यहाँ नज़र आ रहा है थ्री, यहाँ पे नज़र आ रहा है सेवन। टू और फाइव होता तो ठीक था, लेकिन यहाँ पे नज़र आ रहा है थ्री और सेवन। इट मीन्स कि अब हम ऊपर वाले नंबर से देखेंगे, अगर इनमें से कुछ कट जाता है, जैसे सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, इलेवन, ये तब भी हमारा क्या हो रहा है ऊपर इलेवन बच गया, नीचे टू थ्री फाइव, लेकिन तब भी मेरा यहाँ थ्री नज़र आ रहा है, वो थ्री नहीं आना चाहिए, ऊपर से कट भी नहीं रहा है, तो इसको मैं बोल दूँगी असांत, ठीक है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन में लिखा है one four five eight eight upon six twenty five. तो पहले मैंने सिक्स ट्वेंटी फाइव के फैक्टर कर लिए। सिक्स ट्वेंटी फाइव के फैक्टर देखिए आप सबको आता है, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच पंजे पच्चीस, यहाँ से पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, ठीक है। तो एक बार मैं दिखा देती हूँ उन बच्चों के लिए जिनको फैक्टर नहीं आ पाते हैं करने। जैसे पाँच एकम पाँच, एक इधर आ गया, बारह बन गया, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस। ऐसे ही पाँच दूनी दस और दो इधर आ गया, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच एकम पाँच। तो मेरे पाँच ये आ गया मेरा फाइव जो आ रहा है चार बार आ रहा है, यानी कि फाइव की पावर फोर। अब बहुत सारे बच्चे ये बोलेंगे कि मैडम यहाँ तो फाइव तो आ रहा है लेकिन टू तो नज़र नहीं आ रहा, टू की पावर आनी चाहिए और फाइव की पावर आनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ आ रहा है फाइव की पावर, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, या तो टू आए या फिर फाइव आए या दोनों आ जाएं, ठीक है। तो अब हम इसको क्या कह सकते हैं कि ये हमारा सांत है। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, six upon fifteen. Six upon fifteen को मैं ये डिनोमिनेटर में मेरा लिखा है फिफ्टीन, इसको मैंने इसके फैक्टर कर दिए तीन पंजे पंद्रह, ठीक है। तो मेरा क्या आ रहा है नीचे थ्री और फाइव आ रहा है, तो देखने में तो ये असांत लग रहा है, थ्री आ रहा है और मुझे फाइव और टू होना चाहिए, लेकिन मैंने ऊपर से देखा इसको तो ये कैंसिल हो रहा है, तीन कम तीन, तीन दूनी छः, तो क्या बच रहा है ऊपर टू, टू अपॉन फाइव, तो ये क्या हो जाएगा सांत, क्योंकि मेरा नीचे फाइव आ रहा है, ठीक। ये है मेरा one twenty nine upon two की पावर टू, फाइव की पावर सेवन, सेवन की पावर फाइव। तो देखो यहाँ पर टू आ रहा है, फाइव आ रहा है, इट्स ओके, बट यहाँ पे टू की सेवन की पावर फाइव भी आ रहा है, तो सेवन की फाइव की सेवन की पावर फाइव और जो कि ऊपर वाले नंबर से भी नहीं कट रहा है, तो इसको हम क्या बोल देंगे असांत, ठीक है। तो बच्चों आपको असांत और असांत अच्छे से क्लियर हो गया होगा बेटा। सभी बच्चे अपनी कॉपी में नोट डाउन करें और एनसीईआरटी बुक से जो क्वेश्चंस हैं उनका उनको अपने आप सॉल्व करें, प्रैक्टिस करें, ठीक है बेटा। Thank you. और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको बताती रहूँगी आपके बोर्ड के एग्जाम्स के लिए, ठीक है। Thank you बेटा।